हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे अक्टूबर की सभी सरकारी नौकरियों की। इसमें आपको सभी सरकारी नौकरियों की जानकारी स्टेप बाय स्टेप दी जाएगी। इसके साथ ही अगर आप किसी पोस्ट के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और कमेंट में पिन कर दिया गया है, आप उस पोस्ट पर जाकर अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं पहली जॉब की, जो उत्तर प्रदेश विधान परिषद सचिवालय द्वारा निकाली गई है। अगर पोस्ट नेम की बात करें तो इसमें कई पद हैं। इसमें प्यून की वैकेंसी है, आरओ की वैकेंसी है और आरओ लेखाकार की वैकेंसी है तथा कॉपीराइटर की वैकेंसी है। इसमें टोटल इस प्रकार के तिहत्तर पद हैं और प्यून के लिए आप पांचवी पास कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। कॉपीराइटर तथा सिक्योरिटी असिस्टेंट के लिए बारहवीं पास एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हैं। बाकी सभी पोस्टों के लिए आपको ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएट होना चाहिए। फॉर्म भरने की अंतिम तिथि 16 अक्टूबर 2020 है। उसका जॉब लोकेशन उत्तर प्रदेश होगा। जिन लोगों को अप्लाई करना है, मैंने लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप वहां से अप्लाई कर सकते हैं। अगली जॉब जो है हरियाणा आर्मी भर्ती की है, जो कि एआरओ रोहतक द्वारा निकाली गई है। ये एक ओपन रैली है और इसमें दसवीं, बारहवीं और आठवीं पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। और एप्लीकेशन फॉर्म भरने की लास्ट डेट जो है इकतीस मार्च 2021 है। अब बात करते हैं अगली जॉब की, जो यूपी पीसीएल द्वारा निकाली गई है। पोस्ट नेम की बात करें तो इसमें लेखा लिपिक यानी कि अकाउंट क्लर्क की वैकेंसी है। टोटल इसमें 102 वैकेंसी है। इसमें आप ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं और फॉर्म भरने की लास्ट डेट जो है 27 अक्टूबर 2020 है। जॉब लोकेशन की बात करें तो इसकी जॉब लोकेशन उत्तर प्रदेश होगी। अगली जॉब जो है बीपीएससी द्वारा निकाली गई है। इसमें कई वैकेंसीज हैं और टोटल इसमें 731 पद हैं। इसके लिए ग्रेजुएट और post graduate candidate application form भर सकते हैं और फॉर्म भरने की लास्ट डेट जो है 20 अक्टूबर 2020 है। इसकी जॉब लोकेशन बिहार होगी। अब बात करते हैं अगली जॉब की, जो एम्स ऋषिकेश द्वारा निकाली गई है। इसमें हॉस्टल वार्डर और जूनियर वार्डन की वैकेंसी है। इसके लिए कैंडिडेट को ग्रेजुएट पास होना चाहिए और फॉर्म भरने की लास्ट डेट जो है 28 सितंबर 2020 है। जॉब लोकेशन ऋषिकेश उत्तराखंड होगी। अब बात करते हैं अगली जॉब की, जो हरियाणा ग्रामीण विकास विभाग द्वारा निकाली गई है। इसमें टोटल 11 वैकेंसी हैं और अगर एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो कैंडिडेट को ग्रेजुएट या फिर पोस्ट ग्रेजुएट पास होना चाहिए। और फॉर्म भरने की लास्ट डेट की बात करें तो 9 अक्टूबर 2020 है। जॉब लोकेशन इसकी हरियाणा होगी। अगली जॉब जो है बीईएल द्वारा निकाली गई है, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड द्वारा। पोस्ट नेम की बात करें तो इसमें प्रोजेक्ट इंजीनियर की पोस्ट है और ट्रेनिंग इंजीनियर की पोस्ट है। नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो टोटल 108 वैकेंसी है और एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो कैंडिडेट को बीई या फिर बीटेक पास होना चाहिए। और एप्लीकेशन फॉर्म भरने की लास्ट डेट की बात करें तो 27 सितंबर 2020 है। अगली जॉब जो है राजस्थान आर्मी भर्ती रैली की है, जो कि एआरओ उदयपुर द्वारा निकाली गई है। ये खुली भर्ती है, इसमें दसवीं पास और बारहवीं पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्म भरने की लास्ट डेट जो है 31 मार्च 2021 है।
अगली जॉब जो है मध्य प्रदेश हाईकोर्ट द्वारा निकाली गई है। अगर पोस्ट नेम की बात करें तो इसमें सिविल न्यायाधीश यानी कि सिविल जज की पोस्ट है। नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो टोटल दो सौ बावन वैकेंसी है और इसके लिए कैंडिडेट को एलएलबी पास होना चाहिए। और एप्लीकेशन फॉर्म भरने की बात करें तो 5 नवंबर 2020 है। अब बात करते हैं अगली जॉब की जो सेंट्रल कोलफील्ड लिमिटेड द्वारा निकाली गई है। पोस्ट नेम की बात करें तो इसमें अप्रेंटिस की वैकेंसी है। टोटल वैकेंसीज की बात करें तो एक हज़ार पाँच सौ पैंसठ वैकेंसी है। और एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो कैंडिडेट को 10वीं और आईटीआई पास होना चाहिए। और फॉर्म भरने की लास्ट डेट की बात करें तो 5 अक्टूबर 2020 है। जो लोग एप्लीकेशन फॉर्म भरना चाहते हैं, मैंने इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप वहां पर जाकर एप्लीकेशन फॉर्म को भर सकते हैं और डिटेल में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इसके साथ ही अगर इससे रिलेटेड कोई अन्य जानकारी चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। ये वीडियो देखने के लिए और मेरे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।